तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल गौट टेक्निकल दोस्तों सिखाना मेरे काम सीखना आपका आज एक नई अपडेट यूटूब की तरफ से आ गई है और अपडेट कुछ ऐसी है जो बहुत जरूरी है आप सब लोग को जानने क है ये अपडेट क्योंकि अपडेट कुछ ऐसी है दोस्तों आपके जो व्यूज आते थे वह डिपेंड करते थे कि आपके सब्सक्राइबर आप जैसे मानलो आपके सब्सक्राइबर एक हजार है और आपके व्यूज आते थे जैसे कि सौ आते थे दो सो आते थे लेकिन आप पर update क्या है कि पहले क्या होता था दोस्तों पहले था कि आपने subscribe कर लिया चैनल और notification bell बजा दी लेकिन अभी क्या है आपका एक update के साथ YouTube आ चुका है वह है अब आप subscribe करेंगे किसी को चैनल को और जब आप notification bell बजाएंगे तो notification bell बजाने के साथ उसमें कुछ option लिखे हो आते ह हैं यह आप देख सकते हैं तो यह वो ऑप्शन दोस्तों इस तरह से उप्शन लिखे हुआ आएंगे कि आपको all notification चाहिए उसकी या personal notification चाहिए या फिर कोई option of the notification आपको नहीं चाहिए ऐसा notification का एक नया रूल आ चुका है और इससे अब फाइदा क्या है जैसे कि यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि आपके चैनल को जिन लोगों ने भी सब्सक्राइब कर रखा है वो सब्सक्राइबर एक्टिव है या नहीं आप ये पता चला सकते हो दूसरी चीज़ आपके सब्सक्राइबर लोग ऐसे हैं जिननों सिर्फ सब्सक्राइब कर रखा है नोटिफिकेशन बैल नहीं दबाया हुआ है तो आप यहाँ से यह भी चेक कर सकतो अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात देखने वाली है कि व्यूस भी यहां से इंटिग्रेट हो रहे हैं यानि कि अब यहां से व्य व्यूज़ आ रहे थे तो आप यह देख सकते हो कि सब्सक्राइबर्स मेरे व्यूज़ देखे हैं यानिकर सबिक्राइबर जितने भी मेरे थैं उन्हों ने वीडियू देखिए लेकिन उन लोगों ने वीडियू देखिए जिन लोगोंने नोटिफिकेशन बैल बजा र dalक अराम से देख सकते हो अपने चैनल पर करना क्या होगा चोटा सा स्टैप है लेकिन उससे पहले मैं बता दूँ कि जितनी भी इंफोमेशन मैंने आपको बताई है यह यूटूब के नए रूल के साथ है और इसके मतलब ऐसा है कि नॉटिविकेशन बैल अब आपको बजाना है तो उसमें भी आपके कुछ आप्शन नजर आ जाएंगे जैसे कि मैं आपको पहले दिखा दिया है तो आप्शन जैसे कि मैं आपको बता दिया है कि पर्सनल है और नोटिविकेशन है कैसे करना है वो मैं नहीं जानता दोस्तों लेकिन साथ-साथ मेरा भी नोटिविकेशन बजा देने अगर आपने नहीं बजाया हो तो all notification के साथ तो ये तो हो गई मेरी promotion की बात अब बड़ते हैं आगे तो वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कुछ इस तरह से आपको करना है तो इसके लिए अपना सीधा सिंपल YouTube Studio यहीं YT Studio को उपन कर लेते हैं तो देखिए YT Studio में उपन कर लिया है अब यहाँ पर सेम जैसे हम क्लिक करेंगे अपना तो यहाँ पर देखिए over review है review के बाद हमारा review new जैसे आया था revenue हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं मेरा searchable हुआ है externally आप यहाँ पर देख सकते हैं सजिस्टन वीडियो में ब्राउजर फ्यूचर में यहाँ पर एक option नया आ गया है देखिए यह है notification तो notification वालोंने कितना देखा है 1.2 परसेंट तो दोस्तों 1.2 परसेंट अगर सिर्फ मेरे लोगों ने देखा है तो यह आप चेक कर सकते हैं कि आपके चैनल पर कितने लोगोंने कितने परसेंट देखा है notification के माद्य अबजारी notification के जरीए और देखिए end screen से भी आप देख सकते हैं चैनल पेज से भी आप देख सकते हैं यह तोटली आपको revenue यहाँ पर दे देता है इसके लावा देखिए यहाँ पर टॉप externally सोर्स आ रहा है तो यहाँ पर जैसी आप क्लिक करेंगे तो इसके आपको नजर भी आ सकते हैं कि हमारे जो वीडियो में चलें वह किस तरह से चलें तो देखिए कि इसकीपिबल जो एड है वह 44% चले है उसके बाद bumper एक्षेंज जो है वह 37% चले है डिस्प्ले एड जो चले है वह 13% चले है फिर नौन इसकीपिबल जो एड है वह 4 और 1% च है टोटली आप यहाँ पर देख सकते हैं अज कि वीडियों कैसे लेगी हमने कॉमेंट कर जरूर बताइए तो अगर कुछ और जान कर इची यह तो वह भी हमने कॉमेंट कर देजीए का वीडियो कैसे लेगी दोस्तौ आज के लिए बस इतने दोस्तो झाल्ट कर दो